शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ आप लोगों की होस्ट Nausheen और मैं अपने चैनल Khofnak Kahaniyan में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। मेरी तरफ से आप सब लोगों को जुम्मा मुबारक। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत दिलचस्प Khofnak Kahaniyan लेकर आई हूँ, जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानियों का। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे साथ शेयर कर रहे हैं मुबशर। मुबशर कहते हैं, आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक बहुत ही ज़्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से अठारह साल पहले की बात है। मैंने कराची जाना था तो मैं बाई ट्रेन जा रहा था। वहाँ पर मेरे एक दोस्त थे, उनके पास मुझे जाना था, तो मैंने अपना सफ़र शुरू कर दिया। रात का टाइम था, जैसे ट्रेन में हर कोई अपने अपने सीट पर या जो उन लोगों के बर्थ होते हैं वहाँ पर सो रहे होते हैं, वैसे ही सब सो रहे थे। एकदम से ट्रेन जाकर एक जगह पर रुक गई। हमें लगा कि शायद कोई स्टेशन आया होगा, लेकिन वहाँ तो दूर दूर तक किसी स्टेशन का नामो निशान नहीं था। बस बार बार पूरी ट्रेन में एक ही बात कही जा रही थी कि कोई भी मुसाफिर ट्रेन से नीचे ना उतरे। अब हम लोगों ने जब ये बात सुनी, हम लोग हैरान हो गए। जब विंडो से बाहर देखा तो बहुत से मुसाफिर आपस में बातें कर रहे थे कि कुछ दिखाई दी है, ट्रेन की पटरी के ऊपर कुछ दिखाई दिया जिसकी वजह से ट्रेन रोकनी पड़ी है। इतना सन्नाटा था, इतना सुनसान वो इलाका था जहाँ पर ट्रेन रुकी हुई थी। ऐसे लग रहा था कि वहाँ पर दूर दूर तक आबादी का नामो निशान नहीं है। इसके बावजूद सराउंडिंग में, गिरदो नवा में बहुत शोर था, चीखो पुकार सुनाई दे रहे थे। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब हो क्या रहा है। तभी वो जो टीटी था, जब वो हम लोगों के बॉक्स में आया तो बहुत से मुसाफिरों ने इसको पूछा कि वजह क्या हुई है, क्यों ट्रेन रुकी है इतनी रात को, इतने सन्नाटे में, अगर किसी के साथ कोई हादसा हो गया, कोई डाकू वगैरह लूटने के लिए आ गए तो क्या बनेगा। तो उसका ये कहना था कि अभी हम लोग बहुत ज़्यादा मुसीबत में हैं, क्योंकि ट्रेन जिस ट्रैक पर जा रही थी, जो रेलवे ट्रैक्स थे, वहाँ पर ट्रेन एक मजबूरी के तहत रोकी गई है।
क्योंकि वहाँ पर जो ड्राइवर था, जो ट्रेन ड्राइवर था, उसने क्या देखा कि ट्रेन की पटरी के ऊपर जहाँ से ट्रेन गुज़र कर जानी थी बहुत ज़्यादा आग लगी हुई थी। वो आग इतनी ज़्यादा थी और पटरी के ऊपर लगी हुई थी कि वो आग आसमान तक जा रही थी। अब वो उस आग में से तो ट्रेन को नहीं गुजार सकता था, मजबूरन हमें वहाँ पर ट्रेन रोकनी पड़ी है। और उस आग की तरफ वो लोग जाकर देख रहे हैं कि आखिर वहाँ पर माजरा क्या है। बहुत से मुसाफिर मना करने के बावजूद भी ट्रेन से नीचे उतर गए। थोड़ी ही देर के बाद बहुत से लोगों की चीखो पुकार सुनाई देने लग गई, यहाँ तक कि एक शोर बरपा हो गया। सब ये कह रहे थे कि वो बहुत डरावनी है, वो बहुत डरावनी मखलूक है। ऐसी ऐसी बातें कहकर कोई इधर गिर रहा था तो कोई उधर, और लोग ट्रेन की तरफ भाग रहे थे। कुछ लोग ट्रेन में आए तो आते साथ उन्होंने दरवाज़े बंद करना शुरू कर दिए कि जल्दी से ट्रेन के दरवाज़े बंद करो। जब उन लोगों को कुछ हौसला दिया गया, बिठाया गया, तो उनसे पूछा गया कि तुम लोगों ने आखिर देखा क्या है, तो उनका ये कहना था कि जिस जगह पर आग दहक रही थी वहाँ पर हम लोगों से पहले ही वहाँ पर जो इंजन पर जो ड्राइवर होता है वो और उसके साथ एक दो और लोग थे। वो जब नीचे उतरे हैं कि जाकर देखते हैं कि आज तक कभी रेलवे ट्रैक्स के ऊपर इस तरह से आग नहीं लगी, तो ये आग क्यों लगी हुई है। जब वहाँ पर गए हैं तो उनके करीब जाते जाते उस आग में से भयानक चीखें सुनाई दे रही थीं और वहाँ पर एक बहुत भयानक मखलूक थी जो उस आग के दूर बैठी हुई डरावनी आवाज़ें निकाल रही थी। और देखते ही देखते वो जो आग थी वो बिल्कुल गायब हो गई और कोई सुराग नहीं मिल सका कि आग किस चीज़ के ऊपर लगी हुई थी। ना तो वहाँ पर कुछ ऐसा था कि जिसके ऊपर आग लगाई जा सके। वो जो मखलूक थी वो हद से ज़्यादा भयानक थी। उसका जिस्म जानवरों की तरह था लेकिन चेहरा किसी औरत की तरह था। बहुत लंबे बाल थे, बहुत लंबे दांत थे। उसने फ़ौरन से हमला करके वहाँ पर एक दो लोगों को ज़ख्मी भी किया। तो जब हम लोगों ने चीखो पुकार की आवाज़ें सुनी तो हम लोग नीचे उतर कर गए। तो जब जाकर देखा तो वो बहुत ज़्यादा भयानक चेहरे वाली कई औरतें थीं। जहाँ तक नज़र जा रही थी वो ट्रेन की दोनों पटरियों की तरफ बेतहाशा तादाद में बैठी हुई थी। उन सब ने सफ़ेद लिबास पहने हुए थे और वो सैकड़ों की तादाद में थी। लोग चीखें मारते हुए ट्रेन की तरफ भागे। बहुत से लोग बेहोश भी हो गए। यहाँ तक कि ट्रेन के सभी दरवाज़े बंद कर लिए गए। रात के दो अढ़ाई बजे का टाइम था। सब में खौफ व हिरास फैला हुआ था। आज तक कभी भी किसी के साथ ऐसा नहीं हुआ था। बार बार यही कहा जा रहा था कि आयतुल कुर्सी और दरूद पाक पढ़ें, क्योंकि इस इलाके में बहुत ज़्यादा जिन्नात हैं जिन्होंने ट्रेन के ऊपर हमला कर दिया है। सब बहुत ज़्यादा डरने लग गए। कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये सब आखिर क्यों हो रहा है। आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ। उसी ट्रैक से, उसी रास्ते से ट्रेन तकरीबन रोज़ गुजरती थी, फिर आज ऐसा क्यों हो गया? यहाँ तक कि जो आग बुझने के बाद दोबारा से ट्रेन का सफ़र शुरू किया गया।
जब ट्रेन ने दोबारा सफ़र शुरू किया, जब ट्रेन चली तो ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे बहुत ज़्यादा चीखो पुकार सुनाई दे रहा है और बहुत से जानवर या बहुत से अजीबो गरीब आवाज़ें निकालने वाली मखलूक़ात ट्रेन के साथ साथ भाग रहे हैं। यहाँ तक कि ट्रेन के ऊपर पत्थर लगने की आवाज़ें भी महसूस हो रही थी। इतना भयानक मंज़र हम लोगों ने कभी ख्वाब में भी नहीं देखा था, जिसको हम लोग हकीकत में इतना भयानक मंज़र था, बहुत खौफनाक सफ़र था। काफ़ी देर तक ट्रेन के साथ ये माजरा होता रहा। एक तो ट्रेन का अपना भी बहुत शोर होता है, इसके बावजूद वो जिन्नात का शोर भी साफ सुनाई दे रहा था। तकरीबन आधे और पौने घंटे के बाद एक स्टेशन आया। उस स्टेशन के ऊपर ट्रेन रोक दी गई क्योंकि बहुत से लोग बेहोश थे, बहुत से लोग ज़ख्मी थे। वहाँ पर भी एक कोहराम बरपा हो गया। जब ट्रेन में से लोगों ने बताना शुरू किया कि रास्ते में क्या हादसा हुआ है। वहाँ पर उस स्टेशन के करीब ही एक हॉस्पिटल था। वहाँ पर बहुत से लोगों को ले जाया गया। तो वहाँ के जो मकामी लोग थे उनसे जब इस बारे में पूछा गया तो उनका ये कहना था कि वो रेलवे ट्रैक का जो हिस्सा है वो आसेब ज़दा तो है, लेकिन आज तक ऐसा कभी भी नहीं हुआ। सभी लोगों ने देखा उस ट्रेन में से एक पुरसरार शख्स उतरा। वो शख्स हुलिये का बहुत ही ज़्यादा अजीब था। देखने में वो ऐसे लग रहा था कि जैसे वो कोई मांगने वाला है, जैसे उसने अपना गेटअप बनाया हुआ था। उसके हाथ में अजीबो गरीब तरह की कुछ चीज़ें थीं। वो ट्रेन से उतरा, उसने लोगों को देखा, तभी एकदम से वो पटरी की तरफ चलने लग गया। बहुत से लोगों ने उसको बहुत आवाज़ें दी, लेकिन उसने किसी की कोई बात नहीं सुनी। थोड़ी ही दूर जाने के बाद बाकायदा ऐसा महसूस हुआ जैसे वो हवा में उड़ने लग गया है और गायब हो गया। ये मंज़र पहले वाले मंज़र से भी ज़्यादा दिल दहला देने वाला था। लोगों को यकीन ही नहीं आ रहा था। बहुत से लोगों ने भाग भाग कर पटरी की तरफ जाकर देखा, लेकिन उस शख्स का कहीं भी नामो निशान नहीं था। बिल आखिर जो लोग थे उनके वुरसा को भी वहाँ पर उतारा गया क्योंकि उन लोगों की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी। जब हम लोग उससे अगले स्टेशन पर पहुँचे तो वहाँ पर हम लोगों को फ़जर की अज़ान का टाइम हो गया। फ़जर की नमाज़ के लिए मस्जिद में हम लोग गए, नमाज़ अदा की। तो वहाँ पर एक मौलवी साहब थे, उनसे इस बारे में बातचीत की गई तो उनका ये कहना था कि वो शख्स इंसानों के रूप में एक जिन्नात था। वो जो जिन था वो उस कबीले का सरदार था। वो किसी ख़ास मकसद के तहत ट्रेन में इंसानी रूप में सवार था। या तो उसने वहाँ पर किसी इंसान को नुकसान पहुँचाना था या फिर पूरी ट्रेन को ही नुकसान पहुँचाना था। अल्लाह के करम की वजह से, अल्लाह की रहमत की वजह से और जो आयतुल कुर्सी और दरूद पाक ट्रेन के सभी मुसाफिरों ने पढ़ी, इस वजह से वो जिन आप लोगों पर हमला आवर नहीं हो सका। पटरी के ऊपर आग भी उसी के कबीले के जिन्नात लगाकर खड़े थे और जो भयानक चेहरों वाली औरतें थीं वो पूरा उसका कबीला था। उसने पूरी की पूरी ट्रेन को इसी तरह से ख़त्म करना था।
सब बहुत ज़्यादा डर गए। उसके बाद मौलवी साहब ने कहा कि अब आप बखैर आफ़ियत जा सकते हैं। अपने सफ़र में आप लोग हमेशा आयतुल कुर्सी और दुरूद पाक पढ़ कर जाया करें। हम लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा हुए कि आखिर ऐसा कैसे हो गया। बहुत से लोगों ने बहुत सी जगह पर सुना होगा कि अचानक से कुछ सामने ना भी आए तो कभी कभार एक्सीडेंट हो जाते हैं। ख़ास तौर पर ट्रेन एक ऐसा व्हीकल है कि जिसके आगे से कोई भी और कोई भी और व्हीकल उस तरह से नहीं आता जैसे हम रोड के ऊपर देखते हैं। जैसे गाड़ियाँ आमने सामने होती हैं, पैसेंजर्स होते हैं, बाइक्स होते हैं, ट्रक्स होते हैं, लेकिन जो भी ट्रेन पर सफ़र करते हैं उनको पता है या तो सिंगल ट्रैक होते हैं या डबल ट्रैक होते हैं। डबल ट्रैक के ऊपर भी अगर कोई ट्रेन आ रही है या जा रही है फिर भी उसका बाकायदगी के साथ वो ट्रैक चेंज किया जाता है। कभी कभार किसी सिंगल ट्रेन का भी अजीबो गरीब तरह से हादसा हो जाता है, किसी ऐसी पुरसरार जगह पर हो जाता है जो वीरानों में होती है, जो आबादियों से दूर होती है, तो वो जिन्नात ही उन ट्रेन के साथ ये सब करते हैं, उनको हादसे का शिकार करते हैं। बहुत से लोग मारे जाते हैं, बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिनका कुछ पता ही नहीं चलता कि वो ट्रेन हादसे में अगर हलाक हुए भी हैं तो कहाँ गए। ये मेरी ज़िंदगी की एक ऐसी कहानी थी जिसको मैं कभी भी नहीं भुला सकता। आज भी अगर वो रात, वो मंज़र मेरे ज़हन में भी आए तो मैं खौफज़दा हो जाता हूँ। बहुत शुक्रिया मुबशर आपका। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे साथ शेयर कर रही है मोहसिना जाफरी। मोहसिना जाफरी ये कहती है, मैं इस्लामाबाद की रहने वाली हूँ और आज आपके साथ एक बहुत ही ज़्यादा हॉरर स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ। मुझे आदत है मैं बहुत सी हॉन्टेड प्लेस पर जाकर उनको बाकायदा शूट करती हूँ। अगर मुझे पता लगे कि किसी जगह पर जिन्नात हैं तो मैं बाकायदा वहाँ पर जाती हूँ, उस जगह को देखती हूँ और वहाँ पर जगह जाकर बाकायदा वीडियो बनाती हूँ। मुझे मेरी फ्रेंड ने बताया कि उनके घर के पास एक ऐसी जगह है जहाँ पर बहुत ज़्यादा जिन्नात हैं। वहाँ पर एक ऐसा फ़्लैट है जिसके बारे में ये बात मशहूर है कि वो जिन्नात का मस्कन है। वहाँ पर रात को तो कभी भूले से भी कोई नहीं गुज़रा, लेकिन दिन के टाइम भी लोग वहाँ से गुज़रते वक्त बहुत ज़्यादा डरते हैं। यहाँ तक कि उस फ्लैट के दरवाज़े और खिड़कियाँ भी टूटे हुए हैं। इसके बावजूद उसके करीब जाने की भी कोई हिम्मत नहीं करता। मुझे जब इस बात का पता चला तो मुझे बहुत ज़्यादा एक तजस्सुस मेरे अंदर पैदा हुआ कि मैं क्यों ना उस जगह पर जाकर उस जगह को विज़िट करके आती हूँ और बाकायदा उस जगह की इन्वेस्टिगेशन करती हूँ कि आखिर वहाँ पर जिन्नात हैं या महज़ ये लोगों की क़यास आराइयाँ हैं। मैंने इस टॉपिक पर अपनी फ्रेंड से भी बात की, अपने भाई से भी बात की, तो मेरे भाई ने कहा कि ठीक है। मैंने भाई से ये कहा कि तुमने हमारे साथ जाना है, तो भाई ने कहा कि ठीक है। रात तकरीबन साढ़े ग्यारह पौने बारह बजे का टाइम था। मैं अपनी फ्रेंड की तरफ गई, उसे साथ लिया, साथ हम लोगों का भाई भी था। हम लोग उस फ्लैट के पास पहुँचे। वो देखने में ही बहुत ज़्यादा पुरसरार और बहुत ज़्यादा भयानक लग रहा था। उसको देख कर ही महसूस हो रहा था कि जैसे सच में ये जिन्नात का ही मस्कन है।
हम लोग जब वहाँ पर दाखिल हुए, मेरे पास एक टॉर्च थी। टॉर्च की मदद से ही मुझे वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करनी थी। जैसे ही हम लोग उस फ्लैट में गए, हम लोगों ने उसका जब अंदर से जायज़ा लिया तो वो बहुत ही टूटा फूटा और बहुत पुराने ज़माने का लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि यहाँ से सालों में कोई भी नहीं आया। इस तरह से उसके हालात थे। टूटी हुई खिड़कियाँ, टूटे हुए दरवाज़े, अजीबो गरीब तरह का वहाँ का अंदर का सारा माहौल था। बहुत घुटन हो रही थी। जैसे ही मैंने वहाँ पर अपनी टॉर्च की मदद से एक कमरे में दाखिल होकर देखना चाहा तो मैंने वहाँ पर बाकायदा उस मखलूक़ात से मुखातिब होने की कोशिश की। मैंने ये कहा कि अगर हम लोगों के अलावा यहाँ पर कोई मौजूद है तो अपनी मौजूदगी का हमें सबूत दें, अपनी मौजूदगी को ज़ाहिर करें। मैंने दो से तीन बार यही बात रिपीट की तो बाकायदा मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मौजूद है। किसी ने बहुत ज़ोर से दरवाज़े को पटका, जबकि हम लोगों के अलावा वहाँ पर कोई भी नहीं था। मेरा भाई और मेरी फ्रेंड दूसरी जानिब खड़े हुए थे और उस फ्लैट के दरवाज़े को किसी ने उठाकर बहुत ज़ोर से बंद किया। एक दफ़ा तो हम लोग डर गए। उसके बाद वहाँ से अजीबो गरीब आवाज़ें आने लग गई। बाकायदा महसूस हो रहा था कि वहाँ पर कोई है। तभी हम लोगों ने एक औरत की बहुत ज़्यादा डरावनी चीख सुनी। मुझे बहुत ज़्यादा अजीब लगा कि यहाँ पर तो कोई भी नहीं था, लेकिन इसके बावजूद जो यहाँ के बारे में बातें मशहूर थी वो बिल्कुल सच थी। बहुत ज़्यादा खौफ आने लग गया। हम लोग उस कमरे से बाहर निकले। जैसे ही उस फ्लैट के बैरूनी हिस्से में आए तो मैंने वहाँ पर अजीबो गरीब चेहरे वाली दो औरतें देखी। वो दो औरतें जो थी बहुत डरावने चेहरे वाली थी और वो बिल्कुल सामने सहन में बनी सीढ़ियों में बैठी हुई थी और उनके साथ एक बहुत कदावर स्याह कलर का कोई शख्स मौजूद था। बस उनको देखने की देर थी। हम लोग वहाँ से भाग पड़े। हमें बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करने से पहले हम लोगों के एक शाह साहब थे जिन्होंने हमें बताया था कि किसी भी जन्नात वाली जगह पर जाने से पहले अपना हिसार किया जाता है। हमने अपना हिसार किया था। इसके बावजूद हमने दुरूद पाक, नात अली और बहुत सी कुरानी आयात, आयतल कुर्सी पढ़कर अपने ऊपर फूंक रखी थी, इसलिए वो जिन्नात हम लोगों के ऊपर हमला आवर नहीं हो सके। लेकिन ये बात बिल्कुल सच थी कि वहाँ पर बेतहाशा जिन्नात थे जिनको ख़ुद जाकर हमने फ़ील किया। वहाँ पर हर जगह के ऊपर पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ हो रही थी। मैं कभी भी अपनी ज़िंदगी में इतना भयानक मंज़र नहीं भूल सकती। ये एक स्टोरी थी मोसना जाफरी ने शेयर की। बहुत शुक्रिया मोसना आपका। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी फ़रवा शेयर कर रही है। फ़रवा कहती हैं, मैं रावलपिंडी की रहने वाली हूँ और आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक बहुत ही ज़्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। मैं बेसिकली कराची की रहने वाली हूँ, लेकिन शादी के बाद मुझे पिंडी शिफ्ट होना पड़ा। मेरे हस्बैंड जो थे वो एक फ़र्म में काम किया करते थे, तो वहाँ पर मुझे उनके साथ शिफ्ट होना पड़ा।
जब मेरी शादी हुई तो शादी के दो माह के बाद हम लोग रावलपिंडी शिफ्ट हो गए। वहाँ पर वक्ती तौर पर हम लोगों को एक घर रेंट पर लेना पड़ा, क्योंकि अभी हम लोगों को उनकी कंपनी की तरफ से जो घर अलॉट होना था वो अभी नहीं हुआ था। कुछ अरसे के लिए हमें इस घर में रहना था। वो जो घर था देखने में काफ़ी अच्छा था, बहुत बड़ा घर नहीं था, जिस तरह से कोई फ्लैट्स होते हैं इस तरह से वो घर था। उस घर में एक चीज़ बहुत कॉमन थी, वहाँ पर बहुत ज़्यादा मिरर लगाए गए थे। अगर उस घर को जिसने भी बनाया था शायद वो बहुत ज़्यादा शीशों का शौकीन था। उस घर की ऑलमोस्ट हर दीवार के ऊपर कोई ना कोई शीशा लगा हुआ था, जिनमें आप कहीं भी खड़े होकर अपने आप को देख सकते हैं। ये चीज़ मेरे लिए बिल्कुल नई थी। मैंने बहुत से खूबसूरत घर भी देखे थे, लेकिन ये चीज़ मैंने फ़र्स्ट टाइम देखी थी। उस घर में इंटर होते साथ ही जो एंट्रेंस थी वहाँ लॉबी में भी बहुत ज़्यादा शीशे लगे हुए थे। उस छोटे से घर में शीशे बेतहाशा लगे हुए थे। इस चीज़ की मुझे समझ नहीं आई। जब मैंने अपने हस्बैंड से ये बात की तो उनका ये कहना था कि ये शायद उन लोगों ने डेकोरेशन के तौर पर लगाए हैं, इस घर की ब्यूटी को इन्हेंस करने के लिए लगाए हैं। खैर, हम लोगों ने वहाँ पर कुछ ज़रूरत का सामान तो सेट कर लिया। छोटा सा घर था, इसके बावजूद वो घर लगता बहुत प्यारा था। मुझे वहाँ पर रहना अच्छा लगता था। जब भी मैं सुबह जागती थी, अपने कमरे से बाहर निकलती थी तो मैं ख़ुद को चारों तरफ देख सकती थी। जिस वॉल की तरफ भी फेस करती थी मुझे अपना आप नज़र आता था। एक दो दिन तो मेरे हस्बैंड मेरे साथ ही रहे वहाँ पर। हम लोगों को कुछ भी फील नहीं हुआ कि वहाँ पर कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटी भी है या वहाँ पर कोई गैर मरई मखलूक़ात का बसेरा है। लेकिन तीसरे दिन जब मेरे हस्बैंड ऑफिस में गए तो मैं घर में अकेली थी। दोपहर साढ़े बारह बजे का टाइम था। मैंने नाश्ता किया। नाश्ते के बाद मैं अभी किचन में कुछ काम कर रही थी। मैं अभी वहाँ पर सारे नाश्ते की जो डिश थी उसको वॉश करके रख रही थी। एकदम से मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे किसी ने क्लैपिंग की है। मुझे ताली बजने की आवाज़ आई और वो आवाज़ मुझे बिल्कुल किचन के बाहर से आई, लाउंज में से। मुझे बड़ा अजीब लगा। पहले मुझे लगा कि शायद किसी बर्तन की आवाज़ है, रखते हुए आवाज़ आई होगी। मैंने प्लेट उठाई और दोबारा मैंने शेल्फ़ पर रखी, लेकिन ऐसी कोई आवाज़ प्रोड्यूस नहीं हुई। जब मैंने प्लेट्स रख ली, मैं किचन से बाहर निकल रही थी, फिर मुझे ताली बजने की आवाज़ आई। अभी मेरा वहम नहीं था। मैं फ़ौरन से जब मैंने बाहर झांक कर देखा तो लाउंज में कुछ भी नहीं था। दोपहर की रोशनी होने के बावजूद वहाँ पर मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया। मैं इधर उधर देखने लगी कि ये आवाज़ कहाँ से आई है। अभी मैं लाउंज में ही खड़ी थी, जैसे मैंने बताया कि वहाँ की चारों दीवारों पर शीशे थे, तो जिस तरफ भी फेस करती थी मुझे अपना आप नज़र आता था। जैसे ही मैंने वहाँ पर एक रूम हम लोगों ने एज ए ड्राइंग रूम बनाया हुआ था, उस तरफ मैंने फेस किया, मुझे ऐसा महसूस हुआ कि उसमें से कोई गुज़र कर गया है। मुझे बाकायदा एक काले रंग की परछाई गुज़रती नज़र आई।
मैंने हर तरह से उसको ढूंढने की कोशिश की कि वो किस चीज़ का अक्स हो सकता है। मेरा अक्स तो वो था नहीं, क्योंकि वो मेरे अलावा था। मैं ख़ुद को मिरर में देख रही थी, लेकिन मेरे पीछे से कोई गुजर कर गया था। ये चीज़ बहुत ज़्यादा मेरे लिए अजीब थी। मैं डर गई। मैं फ़ौरन से अपने कमरे में आ गई। मैंने कमरे में आकर दरवाज़ा बंद कर लिया। नई जगह थी, मैं किसी को जानती भी नहीं थी और वो इस तरह से किसी को देखना मुझे बहुत डर लग रहा था। तकरीबन मैं एक घंटा कमरे के अंदर ही रही। मेरे से हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं वहाँ से बाहर निकल कर कुछ देख सकूँ। फिर ताली बजने की आवाज़ आई और ऐसा महसूस हुआ कि जैसे मेरे कमरे का दरवाज़ा किसी ने पुश किया है। अब तो मेरी चीखें निकल गई। मैंने फ़ौरन से अपने हस्बैंड को फ़ोन किया और ये कहा कि आप जहाँ भी हैं जल्दी घर आ जाएं, मुझे बहुत डर लग रहा है, यहाँ पर मुझे कोई डराने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने जब मेरी आवाज़ सुनी, बात सुनी, वो फ़ौरन से आ गए। तकरीबन आधे घंटे के बाद वो घर आ गए। जैसे ही वो घर आए उन्होंने बेल बजाई, मुझे फ़ोन किया कि मैं बाहर आ गया हूँ। मैं भागती हुई कमरे से बाहर गई, मैंने दरवाज़ा खोला, वो अंदर आए तो मैं बहुत डरी हुई थी। मैंने उन्हें सारी बात बताई कि इस इस तरह से मेरे साथ होता रहा है। वो बड़े परेशान हो गए। उन्होंने ये कहा कि तुम्हें वहम हुआ होगा, यहाँ पर चारों तरफ शीशे लगे हुए हैं, मिरर लगे हुए हैं, तो तुम्हें अपना ही अक्स नज़र आया होगा। मैंने उन्हें कहा कि अक्स अगर मेरा था तो तालियाँ कौन बजा रहा था, दरवाज़े को खोलने की कोशिश कौन कर रहा था, मैं झूठ नहीं बोल रही। खैर वो मेरे साथ ही रहे। शाम हुई। अब जब वो घर आए तो मुझे इतना डर नहीं लग रहा था, वो किचन में भी मेरे साथ ही थे। हम लोगों ने शाम की चाय बनाई, खाना खाया रात का। उसके बाद हम लोग अपने कमरे में जब आए, अभी तकरीबन रात के साढ़े ग्यारह बजे का टाइम था। हम लोगों को बाकायदा ऐसा महसूस हुआ जैसे हम लोगों के घर की कोई खिड़की टूटी है, किसी शीशे के टूटने की आवाज़ आई। बहुत लाउड आवाज़ थी। हम लोग डर गए। हम लोग जब वहाँ से बाहर निकले तो हम लोगों ने क्या देखा कि सामने वाला एक शीशा था जो बिल्कुल दीवार के अंदर प्लेस हुआ हुआ था। उस शीशे के अंदर बाकायदा दरार आई हुई थी और ऐसा लग रहा था कि उस शीशे के ऊपर किसी ने कोई चीज़ मारी है। पास जाकर देखा, वहाँ पर कुछ गिरा हुआ नहीं था जो उसके ऊपर टकराया या कुछ लगा हो तो वो टूटा हो। फिर वो एकदम से कैसे टूट गया? उस शीशे के दराड़ों के ऊपर खून के छींटे भी थे। अब हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए। साढ़े ग्यारह बजे का टाइम था। हम लोग तो बहुत खौफजदा हुए। हम लोग अपने कमरे में आए, दरवाज़ा बंद किया तो बाहर से डरावनी आवाज़ें आने लग गई। ऐसा लग रहा था कि कोई बहुत भयानक आवाज़ों में रो रहा है, जैसे कोई सिसकियाँ भर के रो रहा है। अब हमसे वहाँ पर एक मिनट भी नहीं रुका गया। मेरे हस्बैंड ने फ़ौरन से कॉल की, जिस आदमी से वो फ्लैट हम लोगों ने लिया था उससे बात की, वो कॉल अटेंड नहीं कर रहा था। हम लोग अब वहाँ से बाहर भी नहीं निकल सकते थे, हमें डर लग रहा था। बिल आखिर मेरे जो हस्बैंड थे उन्होंने अपने एक दोस्त को कॉल की, वो अपनी गाड़ी लेकर आए। हम लोग उनकी गाड़ी में उनके घर चले गए, घर बंद करके। उनके घर वालों को भी ये बात पता चली, सब बहुत ज़्यादा डरे हुए थे। सुबह फिर जब हम लोगों ने उस आदमी से बात की जिसने हमें वो घर लेकर दिया था, तो वो बिल्कुल हर चीज़ से मुकर गया। लेकिन वहाँ पर एक और शख्स भी था, उसने ये कहा कि ये फ़्लैट बहुत ज़्यादा आसेब ज़दा है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा जिन्नात है।
ये घर जिसने बनवाया था, जिसका वो फ्लैट था, वो इस घर में एक दिन भी नहीं रह सका। जब वो इस घर में आया था तो उसके साथ यही मामलात हुए थे। उसको तो बाकायदा बेड से उठाकर जिन्नात नीचे फेंकते थे। उसने ये घर बहुत शौक़ से बनवाया था, लेकिन जैसे उसने ये घर बनवाया उसके किसी रिलेटिव ने उसके ऊपर जादू करके जिन्नात डाल दिए थे। उस घर में ना तो वो आबाद हो सका और ना ही कोई और। इसीलिए ये फ्लैट बहुत कम कीमत पर हर किसी को रेंट आउट कर दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर कोई भी दो से तीन रातों के ज़्यादा नहीं गुजार सकता। फिर हम लोगों ने काफ़ी उस शख्स से शिकायत की जिसने वो घर दिया था, वो बहुत शर्मिंदा हुआ। फिर हम लोग एक वीक के लिए हम लोग उनके घर ही रहे जो मेरे हस्बैंड के दोस्त थे। बहुत उन लोगों ने हमारी हेल्प की। फिर कंपनी की तरफ से घर मिला और हम लोग वहाँ पर चले गए। ये हम लोगों की ज़िंदगी की एक ऐसी कहानी है जिसको हम लोग कभी भी नहीं भूल सकते। ये मेरी स्टोरी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया फरवा आपका। लिसनर्स, ये थी आज की Khofnak Kahaniyan. अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपनी Khofnak Kahaniyan शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी nosheenvirk57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। हॉरर उर्दू सेंटर पर मैं बसेरा नॉवल ऑन एयर कर रही हूँ। अनवर अलीगी का हॉरर नॉवल है, ज़रूर विजिट करें। village stories पर इंशाल्लाह आज कार्टून मूवी भी आएगी, उसको भी ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। नीलो वॉइस ऑफिशियल मेरी सिस्टर का चैनल है, उन्हें भी जाकर सब्सक्राइब करें एंड सपोर्ट करें। इंशाल्लाह कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहाँ रहे खुश रहे। Thank you for watching, stay blessed. अल्लाह निगहबान।